नमस्ते दोस्तों, मैं हनी लालवानी, Honey Ki Rasoi Se आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए ओट्स से बने हुए एक चॉकलेट केक की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये केक हमने ना तो अवन में बनाया है, ना ही इसके लिए हमने गैस का इस्तेमाल किया है, फिर भी ये केक बना था सुपर सॉफ्ट एंड डिलीशियस। बनने में बहुत ही आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। इस केक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप दूध लिया है। दूध एकदम रूम टेम्परेचर का होना चाहिए। इसमें डाल देंगे one third cup refined oil. आप कोई भी ऐसा ऑयल ले सकते हैं जिसमें स्ट्रॉन्ग स्मेल ना हो। एक चम्मच हम डाल देंगे विनेगर। विनेगर की जगह लेमन जूस भी डाल सकते हैं। और एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे वनीला एसेंस फ्लेवर के लिए। इन सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और एक तरफ रख देंगे जब तक हम अपने जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स है वो रेडी कर लेंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप ओट्स लिया है, तो यहाँ मैंने इंस्टेंट ओट्स का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले इस ओट्स को हमें ग्राइंड करके इसका पाउडर यानी ओट्स का आटा तैयार कर लेना है। तो आधा कप ओट्स को एक मिक्सर जार में डाल देंगे और इसका एकदम फाइन पाउडर बनाकर हम रेडी कर लेंगे। ये हमारे ओट्स पिस करके रेडी हो चुके हैं। तो एक बड़े बोल पे हमने छलनी रख दी है। इसमें पहले ओट्स का आटा डाल देंगे। साथ ही एक कप मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा, यानी जिससे हम रोटी बनाते हैं वो वाला आटा। एक तिहाई कप कोकोआ पाउडर, एक छोटी चम्मच यानी one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda यानी खाने वाला सोडा या फिर मीठा सोडा। इन सब चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इसे छान लेंगे। ड्राई चीज़ों को ज़रूर छान कर लिया कीजिए, इससे हमारा जो केक है काफ़ी एयरी बनता है। अब मैंने यहाँ पर एक कप चीनी ली थी जिसको मिक्सी में पीस लिया है। मेरे पास आज ब्राउन शुगर या गुड़ नहीं था, इसलिए मैंने वाइट शुगर का इस्तेमाल किया है। आप इसमें ब्राउन शुगर या फिर जैगरी पाउडर यानी गुड़ के पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, यानी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमारे रेडी हैं। अब जो शुरू में हमने दूध वाला मिक्सचर यानी वेट इंग्रेडिएंट्स रेडी करके रखे थे वो इसमें डाल देंगे। तो पूरा मिक्सचर एक साथ ना डालें, थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे हम मिक्स करते जाएंगे। और जैसा मैं हर बार बताती हूँ, केक के मिक्सचर को ओवर मिक्स ना करें, बस सारी चीज़ें आपस में कंबाइन हो जाएं तब तक हमें इसे मिक्स कर लेना है। और एकदम स्मूथ और चिकना हमें बैटर बनाना है, कोई भी इसमें लंप या फिर गांठ ना रहे। ये देखिए बैटर हमारा बन करके रेडी है। बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की आएगी। आज का ये केक हम बनाने वाले हैं अगारो के राइस कुकर में। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा था, ना तो हम अवन का इस्तेमाल करेंगे ना ही गैस का। तो ये केक बनेगा इस राइस कुकर में। राइस कुकर में इस तरीके का एक बर्तन आता है जिसे आपको ग्रीस कर लेना है। जैसे हम अपना नॉर्मली केक टिन ग्रीस करते हैं उसी तरीके से ऑयल या बटर लगाकर इसे ग्रीस कर लें।
अच्छे से ग्रीस करने के बाद मैं यहाँ पर बेस में बटर पेपर लगा रही हूँ। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप मैदा, इसके ऊपर मैदा डस्ट कर दें। बटर पेपर को भी ऊपर से हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर देंगे और तैयार किया हुआ बैटर इस तरीके से हम इसमें पोर कर देंगे। आप चाहें तो सेम केक नॉर्मली भी जैसे हम बनाते हैं अवन में या गैस पे आप बना सकते हैं। तीन से चार बार इसे टैप कर देंगे ताकि एयर बबल निकल जाए। उसके बाद तैयार टिन को हम डाल देंगे Rice Cooker में और इसे आपको प्री हीट करने की ज़रूरत नहीं है, इसे आप सिंपली ढक कर और प्लग इन कर दें। इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, वार्म और कुक। तो इसको कुक मोड पे कर देंगे और अगर बीच में ये वार्म पे चला जाए तो इसको आप दोबारा कुक मोड पे कर दें। तो टोटल 35 मिनट लगे थे। 35 मिनट में हमारा ये केक बन करके बिल्कुल रेडी हो चुका था। और देखिए केक हमारा दिखने से ही लग रहा है ना एकदम परफेक्टली बेक हुआ है और काफ़ी सॉफ्ट एंड मॉइस्ट ये बना था। तो ये देखिए टूथपिक या स्क्यूअर से आप चेक कर लीजिएगा, ये बिल्कुल क्लीन है। तो इसे हम बस बंद करके 10 से 15 मिनट रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसे हम डीमोल्ड करेंगे। तो करीब पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हाथ लगाने जितना ये ठंडा हो गया है। तो इसकी जो साइड्स हैं उसको हम इस तरीके से नाइफ से रिमूव कर लेंगे और जैसे हम नॉर्मली केक टिन को डीमोल्ड करते हैं यानी केक को, उसी तरीके से इसे भी डीमोल्ड कर लेंगे। और देखिए बिल्कुल आसानी से ये निकल आया है, बहुत अच्छा राइज हुआ है और बहुत ही बढ़िया बना है। और अब इस केक को आप चाहें तो as it is dry cake की तरह भी सर्व कर सकते हैं चाय टाइम में यानी टी टाइम केक्स के अकॉर्डिंग, बट इसको हम थोड़ा और इंटरेस्टिंग बनाएंगे। तो मेरे पास यहाँ पर चॉकलेट गनाश था, तो मैंने वन फोर्थ कप डार्क चॉकलेट में थोड़ा सा दूध, इन दो तीन चम्मच दूध डाल करके उसे मेल्ट कर लिया था। तो बस ये हमारा चॉकलेट गनाश रेडी है और इसे हम जो केक है इस पर इस तरीके से फैला लेंगे। अब इसके ऊपर हम ऊपर से थोड़ी सी चोको चिप्स डाल देंगे, थोड़ी सी मेरे पास चॉकलेट बॉल्स हैं। आप इसे अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कैसे भी डेकोरेट कर सकते हैं। आप चाहें तो थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल दें या जेम्स के साथ डेकोरेट कर लें, जो भी आपके पास चीज़ें अवेलेबल हो। इससे हमारा केक दिखने में भी अच्छा लगेगा, इसका टेस्ट भी एनहेंस हो जाता है और बच्चों को आप प्लेन केक्स से ज़्यादा इस तरीके के केक्स ज़्यादा पसंद आते हैं। तो ये लीजिए, तैयार हो गया हमारा टेस्टी सा और हेल्दी सा ओट्स चॉकलेट केक। आपको देखिए देखने में ही पता चल रहा होगा कितना सॉफ्ट एंड मॉइस्ट ये बना है। तो इस रेसिपी को फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनने में बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी इंग्रेडिएंट्स हैं। मैं आपको साथ वही रेसिपी शेयर करती हूँ जो इजीली अवेलेबल हूँ, तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, जबकि हमने इसको ओट्स एंड आटे के साथ बनाया है, फिर भी आप इसका टेक्सचर देखिए एकदम परफेक्ट है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना भी बनता है। जैसे आपको मेरी बाकी रेसिपीज़ पसंद आती हैं केक की, ये वाली भी ज़रूर पसंद आएगी। तो आप इसे ट्राई कीजिए, आपका फीडबैक शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।